अब आप लोग को समझाते हैं डायोड के बारे में। ये डायोड जो होता है ना, ये तापायनिक होता है, थर्मोआयनिक ये होता है सब। देखिए कैसे, एक हम प्लेट बना देते हैं, क्या करते हैं, एक प्लेट बनाते हैं, यहाँ एक प्लेट रख देते हैं और एक यहाँ प्लेट रख देते हैं, यहाँ प्लेट रख देते हैं। इनके बीच में खाली जगह है, इनके बीच में क्या जगह है, खाली जगह। क्या इनके बीच में धारा जाएगी? देखते हैं जाएगी कि नहीं। एक यहाँ पे हीटर, एक यहाँ तार लगा देते हैं और यहाँ एक इसे बैटरी से जोड़ देते हैं। ये बताइए, ये तार इसे गर्म करेगा, ये क्या करेगा, गर्म करेगा। और जब गर्म करेगा तो हम इसे एक काम करते हैं, इसे निगेटिवली चार्ज कर देते हैं और इसे पॉजिटिवली चार्ज कर देते हैं। जैसे ये इसमें गर्म करेगा, क्या करेगा, गर्म करेगा, तो गर्म करने से इससे क्या निकलेगा, इलेक्ट्रॉन निकलेगा। क्या निकलेगा भैया, इलेक्ट्रॉन निकलेगा। इससे निकलेगा इलेक्ट्रॉन, और ये इलेक्ट्रॉन निगेटिव होता है। निगेटिव होने से ये इलेक्ट्रॉन ऊपर की ओर आकर्षित होंगे, ऊपर की ओर क्या होंगे, आकर्षित होंगे, और ये इस सर्किट से जाकर जुड़ जाएँगे, इस सर्किट से जाकर जुड़ जाएँगे और सर्किट पूरा हो जाएगा। सर्किट क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। ये तापमान के कारण होता है। ये सर्किट को क्या कर सकते हैं, पूरा कर दे सकते हैं। इसमें दो दो ठो इलेक्ट्रोड यानी दो दो ठो लोहे की प्लेट होती है। एक ये वाली प्लेट है, कितनी प्लेट होती है, दो। एक ये वाली प्लेट है, एक ये कौन सी प्लेट है, एक ये प्लेट है, और एक ऊपर वाली प्लेट है। तो इसमें टोटल इलेक्ट्रोड कितने हैं, दो, इसलिए इसे डायोड कहते हैं। क्या कहते हैं, डायोड कहते हैं। इसे क्या कहा जाएगा, डायोड कहा जाएगा। आप में से कितने लोग बता सकते हैं कि डायोड में से कितने तरह कौन सी करंट निकलेगी, एसी करंट या डीसी करंट? पहचानने का तरीका, अगर डायरेक्शन बदल रहा है तो आप एसी कहिएगा, और अगर डायरेक्शन नहीं बदलेगा तो आप डीसी कहिएगा। आप बताइए, ये दो दो प्लेट होने के वजह से इसे डायोड कहा जाता है। इसमें धारा एक इधर से इधर जाएगी या उल्टा भी आ सकती है। अगर दोनों डायरेक्शन से आ जाएगी तो डायोड नहीं है। इसमें एसी करंट जाएगा या डीसी करंट, एसी या डीसी, ये बताइए। रिवर्स नहीं आ पाएगा भाई साहब, रिवर्स कभी नहीं आएगा, क्योंकि उधर से इलेक्ट्रॉन को ये पॉजिटिव आने ही नहीं देगा। तो इसमें जब भी जाएगा कौन सा करंट जाता है, डीसी करंट जाता है। कौन सा करंट, डीसी करंट जाएगा। डीसी डायरेक्ट, एक डायरेक्शन में जाने वाले करंट को डीसी करंट। एक बात कितने लोग ये बता सकते हैं कि ये जो डायोड है, क्या इसमें करंट लौट सकता है? नहीं लौट सकता है, ये लौटने नहीं देता है करंट को। तो दुनिया की वह चीज जो किसी दूसरे चीज को लौटने नहीं देती उसे वाल्व कहते हैं। क्या कहते हैं भैया, वाल्व। आपकी, आपके नल में भी लगा होता है वाल्व। देखिएगा, इस तरह से नल चलाते हैं ना, ये नल, ये ऐसे नल चलाते हैं तो आप देखेंगे ना यहाँ पे तो यहाँ एक वाल लगा होता है, वाल, जो आप पानी को ऊपर तो खींच लेता है, लेकिन वापस इसमें जाने नहीं देता है। उसी को क्या कहा जाता है? वाल कहा जाता है। तो ये डायोड वाल्व की तरह काम करता है कि नहीं काम करता है? करता है। क्यों? क्योंकि करंट को ऊपर जाने देता है, लेकिन वापस नीचे आने नहीं देता है। इसलिए डायोड को हम लोग डायोड वाल्व भी कहते हैं। ये क्या काम करेगा? तो भैया ये डीसी करंट कराता है। ये क्या करता है? डीसी करंट करता है। इसी कारण इसी कारण जो एसी करंट को डीसी करंट में बदलने वाला होता है, उसे हम क्या कहते हैं? रेक्टिफायर। रेक्टिफायर। क्वेश्चन अगर कहेगा कि रेक्टिफायर में क्या लगा रहता है तो आपका जवाब क्या होगा? डायोड लगा होता है। क्या लगा होता है? डायोड लगा होता है। रेक्टिफायर में क्या लगा रहेगा? तो डायोड लगा रहता है। डायोड किसके जगह काम करता है? वाल्व की तरह काम करता है। इसे डायोड क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके अंदर दो दो ठो प्लेट लगे हैं, दो प्लेट। इन प्लेटों को इलेक्ट्रोड कहते हैं, जो इलेक्ट्रॉन को निकालने या इलेक्ट्रॉन को रिसीव करने का काम करते हैं। तो एक इलेक्ट्रॉन का प्लेट यानी एक इलेक्ट्रोड ये, दूसरा इलेक्ट्रोड ये, इसी वजह से दो दो इलेक्ट्रोड होने की वजह से इसे डायोड कहते हैं। वाल्व इसलिए कहते हैं कि इसमें से धारा केवल एक दिशा में जा सकती है, दूसरे दिशा में नहीं जा सकती है। डायोड का प्रयोग हम रेक्टिफायर में करते हैं, जो एसी करंट को डीसी में बदल देता है, क्योंकि एसी करंट की दिशा बदलते रहती है और डीसी करंट की दिशा नहीं बदलती है। इसी तरह से काम करता है हमारा पीएन पीएन जंक्शन। एक पी टाइप ले लेते हैं, एक एन टाइप ले लेते हैं। इसे हम क्या कहेंगे? PN junction. PN junction. इसमें करंट बस इधर से इधर जा सकती है। तो आप बताइए, क्या पीएन जंक्शन का काम सेम डायोड की तरह होगा या नहीं होगा? सेम डायोड की तरह होगा। बस आप देखिए ना, ये भी नीचे से ऊपर भेज रहा है केवल एक डायरेक्शन में, और ये भी केवल एक ही डायरेक्शन में भेज रहा है। इसी वजह से पीएन जंक्शन जो होता है वो किसकी तरह काम करता है? डायोड की तरह काम करता है। पीएन जंक्शन किसकी तरह काम करेगा? डायोड की तरह काम करता है। ये डायोड बड़ी ज़्यादा यूजफुल होते हैं सर। ये डायोड कैसे होते हैं सर? बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं सर। कैसे? इन डायोडों को सिंबॉलिक हिसाब से भी हम लोग दर्शा सकते हैं। अलग अलग डायोड का सिंबल हो जाता है। जैसे मान के चलिए एक ये डायोड का क्या है? सिंबल है। आपसे कोई कहेगा कि डायोड का सिंबल कैसे होता है, तो आप ये बताएँगे भैया ये नॉट गेट मत बना दीजिएगा, पिछुआ मत निकाल दीजिएगा। ये क्या हो जाता है? डायोड हो जाता है। ये क्या होता है? डायोड होता है। लेकिन एक ऐसा भी डायोड होता है, एक ऐसा डायोड होता है, इस टाइप में भी एक डायोड होता है। इसमें क्या किया जाता है? प्रकाश को लाया जाता है। ऊपर से क्या लाया जाता है? प्रकाश को। इसलिए इसे हम फोटो डायोड कहते हैं। फोटो डायोड। अभी हम इसका फंक्शन समझाते हैं।
देखिए, इस इलेक्ट्रो, इस प्लेट से हमको जब इलेक्ट्रॉन को निकालना था तो हम इसको नीचे से गर्म करके निकालें। एक ऐसा भी तो काम हो सकता है, नीचे से न गर्म करके डायरेक्ट इस पर प्रकाश लाएँ, प्रकाश लाएँगे तो ये बाहर निकलने लगेगा और जब ये बाहर निकलेगा तो धारा ऊपर जाने लगेगी। तो इसी डायोड को हम क्या कहते हैं? फोटो डायोड कहते हैं। फोटो डायोड का प्रयोग कहाँ करते हैं? सोलर पैनल में, सोलर प्लेट में। फोटो डायोड का प्रयोग कहाँ किया जाता है? फोटो डायोड का प्रयोग कहाँ किया जाएगा? सोलर पैनल में। किसमें? सोलर पैनल में करेंगे। विकास तिवारी, मेरा हो गया एग्ज़ाम, कैसा हुआ जी तिवारी जी? विकास तिवारी नब्बे अटेम्प्ट किए हैं, वेरी गुड। नब्बे अटेम्प्ट किए हैं, वेरी गुड। चलिए मेरी ओर देखिए ध्यान से, मेरी ओर देखिए, सब लोग इधर देखो। बहुत अच्छा, नब्बे अटेम्प्ट किए हैं, वेरी गुड। बउआ स्टेटिक जी के बस कल से पढ़ाना चालू कर देंगे, बस स्टेटिक जी के कल से हम पढ़ाना चालू कर देंगे, टेंशन नहीं लियो। मेरी ओर देखो बाबू लोग, मेरी ओर यहाँ पे, यहाँ देखिए बाबू, ये एक डायोड है, ये एक, मेरी ओर सब लोग इधर देखिए, डायोड। डायोड कैसे बनेगा? एक ठो इलेक्ट्रोड ऊपर और एक इलेक्ट्रोड नीचे, एक इलेक्ट्रोड नीचे। अब की बार हम ये करना चाहते हैं, अब की बार हम ये करना चाहते हैं कि इसको नीचे से बिजली की सप्लाई दे देते हैं। नीचे से किसकी सप्लाई दे देते हैं? बिजली की सप्लाई दे देते हैं। और जब बिजली की सप्लाई देंगे तो इससे क्या निकलेगा? इलेक्ट्रॉन निकलेगा। पहले भी तो बिजली की सप्लाई दिए थे, पहले भी तो बिजली की सप्लाई दिए थे, इस बार तार से दे देंगे, बैटरी से। देखिए पिछली बार बैटरी से दिए थे तो इतना बड़ा मशीन लगाना पड़ा था, अब बैटरी से ना देके तार से दे देंगे सीधे में से, तो इसमें निकल जाएगा यहाँ पे तार से, तो क्या निकल जाएगा? इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुंच जाएगा। तो जो इंजीनियर होते हैं ना, उस ससुरा बहुत खचरा होता है, कुछ ना कुछ खखोरते रहता है सर। तो इंजीनियरों ने क्या किया, यहाँ एक पतली परत लगा दी। यहाँ क्या कर दी, एक पतली सी परत की चादर बिछा दिया। ये जो चादर बिछा दिया इंजीनियरों ने, ये आर्सेनिक फास्फाइड का चादर था। किसका था? आर्सेनिक फास्फाइड का। आर्सेनिक फास्फाइड, फास्फाइड। जैसे ये लोग आर्सेनिक फास्फाइड की चादर निकाले तो इलेक्ट्रॉन जो था वो इस आर्सेनिक फास्फाइड की चादर को छेद के निकल रहा था।
आर्सेनिक फास्फाइड की चादर को छेद के निकल रहा था। और जब ये आर्सेनिक फास्फाइड के चादर से टकराता था ना, जब ये टकराता था तो लाइट निकाल देता था। क्या देता था? लाइट देता था। इसलिए ये किस चीज की उत्पत्ति करता था? लाइट को, और निकालता था, इसलिए इसे कहते थे इमिटिंग। क्या करते थे? इमिटिंग। ये लाइट को इमिट करने लगता था। कब? जब इसके एक इलेक्ट्रोड पर हम आर्सेनिक फास्फाइड का लेप लगा दिए तो लाइट को इमिट कर रहा था। लेकिन ये क्या था भैया? दो दो को इलेक्ट्रोड था, इसलिए क्या था? डायोड था। इसी को कहा गया light emitting diode LED. Light emitting diode LED. ये एकदम छोटा सा होता है। कितना होता है? एकदम छोटा सा होता है और लाइट निकालते रहता है। इसलिए क्या किया जाता है, दस दस गो एलईडी को एक के बजे ले आते। एक तो जो एलईडी बल्ब देखते हैं उसके अंदर चार पांच ठो डायोड रहता है, उसके अंदर क्या होता है? चार पांच ठो डायोड होता है। तो बस उस पर क्या लगा देना है? आर्सेनिक फास्फाइड। वो डायोड क्या बन जाता है? Light emitting diode LED. उसी को क्या कहते हैं? एलईडी कहते हैं। तो एलईडी पे क्या लगा रहता है? Arsenic phosphide. समझ में आ गया एलईडी क्या होता है? हर जगह तो एलईडी लगल रहता है। एलईडी का कोनो सामान है यहाँ दिखाते हैं आपको तूर तार के, कुछ ये नहीं है ससुरा एलईडी वाला लगा हुआ है सब, ऊपर से उतारेंगे कैसे, गिर जाएंगे अभी उतारेंगे तो। सोचा होता लाइट में मार देगा मुंह पे। नीचे जो लाइट रहता है सब में एलईडी है। आप एक काम कीजिएगा ना, कोनो एलईडी बल्ब बल्ब फूटेगा तो उसमें देखिएगा बिंदु चौकोर चौकोर रहता है, उसमें छोटा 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 इलेक्ट्रॉन डायोड, तो ये लाइट इमिटिंग डायोड हो गया। किसी को कोई दिक्कत है तो बोलिए। आर्सेनिक फास्फाइड याद रहेगा, मोबाइल में भी लगा रहता है, देखें ना आप लोग, देखें आप लोग। चलिए, तो आप डायोड समझ में आ गया। किसी को डायोड में कोई दिक्कत नहीं है, डायोड में कोई दिक्कत नहीं है। चलिए।